तो नमस्कार दोस्तों, आज Equitas Small Finance Bank Limited ने अपने क्वार्टर टू के रिजल्ट्स को पब्लिश कर दिया है और आपको बता दें बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आए हैं। कंपनी बैंक के रिवेन्यू में भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ आई है और साथ साथ बैंक का नेट प्रॉफिट भी बहुत ही अच्छे अमाउंट से इंक्रीज़ हुआ है। अगर हम बात करें नंबर्स की तो इस क्वार्टर में बैंक के रिवेन्यूज आए हैं एक हज़ार दो करोड़ रुपये, जबकि पिछले क्वार्टर में बैंक के रेवेन्यू थे 940 करोड़ और पिछले साल के सितंबर 2021 क्वार्टर में कंपनी के सॉरी बैंक के रेवेन्यू थे 844 करोड़ रुपए। यहाँ पर देखें तो क्वार्टर क्वार्टर बेस पे बैंक के रेवेन्यू में 7% ग्रोथ आई है और ईयर ऑन ईयर बेस पे बैंक के रेवेन्यू में 19% ग्रोथ आई है। तो दोनों ही पैरामीटर पे बैंक ने अच्छी ग्रोथ यहाँ पे दिखाई है। इसके अलावा बात करें बैंक के नेट इंटरेस्ट इनकम की, तो इस क्वार्टर में बैंक की नेट इंटरेस्ट इनकम आई है 609 करोड़ पे, जबकि पिछले क्वार्टर में ये 580 करोड़ थी और पिछले साल के सितंबर 2021 क्वार्टर में बैंक की नेट इंटरेस्ट इनकम चार सौ चौरासी करोड़ पे थी। और यहाँ देखें तो क्वार्टर क्वार्टर बेस पे बैंक की नेट इंटरेस्ट इनकम 5% से बढ़ी है और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बैंक की नेट इंटरेस्ट इनकम 26% से इंक्रीज हुई है और ये काफ़ी अच्छा नंबर है। इसके अलावा बात करें बैंक के नेट प्रॉफिट की, तो काफ़ी अच्छे अमाउंट में बैंक का नेट प्रॉफिट इंक्रीज हुआ है पिछले साल के मुकाबले। और इस क्वार्टर में बैंक के नेट प्रॉफिट आए हैं 116 करोड़ पे, जबकि पिछले क्वार्टर में 97 करोड़ था और पिछले साल के सितंबर 2021 क्वार्टर में बैंक का नेट प्रॉफिट सिर्फ 41 करोड़ था। और इस नंबर को देखें तो क्वार्टर क्वार्टर बेस पे बैंक के नेट प्रॉफिट में 20% ग्रोथ आई है और ईयर ऑन ईयर बेस पे तो एक सौ तिरासी परसेंट की बहुत ही अच्छी ग्रोथ बैंक को मिली है उसके नेट प्रॉफिट में। इसके अलावा बात करें बैंक के अर्निंग पर शेयर की, तो इस क्वार्टर में बैंक की अर्निंग पर शेयर आ रही है तिरानवे पैसे पर शेयर, जबकि पिछले क्वार्टर में 77 पैसे पर शेयर थी और पिछले साल के सितंबर 2021 क्वार्टर में बैंक की अर्निंग पर शेयर तैंतीस छत्तीस पैसे पर शेयर थी। और इसमें भी क्वार्टर क्वार्टर बेस पे 21% ग्रोथ आई है और ईयर ऑन ईयर बेस पे देखें तो 158% ग्रोथ इसमें आई, यानी कि लगभग 3 गुना यहाँ पे बैंक का अर्निंग पर शेयर हो गया है। इसके अलावा बात करें बैंक के ग्रॉस एनपीएस की, तो इस क्वार्टर में बैंक ने अपने एनपीएस को भी कम किया है और काफ़ी अच्छी एसेट मैनेजमेंट दिखाई है। इस क्वार्टर में बैंक के ग्रॉस एनपीएस आ रहे हैं 3.91%, जबकि पिछले क्वार्टर में 4.10% थे और पिछले साल के सितंबर 2021 क्वार्टर बैंक के ग्रॉस एनपीएस 4.82% थे। और यहाँ देखें तो क्वार्टर क्वार्टर बेस पे भी और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी दोनों बेस पे बैंक के ग्रॉस एनपीएस यहाँ पे कम हुए हैं। इसके साथ बात करें बैंक के नेट एनपीएस की, तो इस क्वार्टर बैंक के नेट एनपीएस आ रहे हैं 1.97%, जबकि पिछले क्वार्टर में 2.15% थे और पिछले साल के सितंबर 2021 के क्वार्टर में बैंक के नेट एनपीएस 2.5% थे। और यहाँ पे भी सेम दोनों ही बेसिस पे, क्वार्टर क्वार्टर बेस पे भी और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी बैंक ने अपने नेट एनपीएस को भी कम किया है और ये काफ़ी अच्छा साइन है। तो इस तरह से कुल मिला के सारे रिजल्ट्स हम देख रहे हैं तो बैंक ने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस इस क्वार्टर में दिखाया है। बैंक के रेवेन्यूज भी अच्छे इंक्रीज हुए हैं और बैंक का नेट प्रॉफिट तो पिछले साल के मुकाबले बहुत ही अच्छे तरीके से इंक्रीज हुआ है।
अब हम बात करते हैं बैंक के शेयर प्राइस की और साथ साथ वैल्यूएशन की। तो आज के डेट में जो बैंक का शेयर प्राइस आ रहा है वो आ रहा है पचास रुपये पर शेयर। और यहाँ पे देखें तो बैंक को हम लोग जो वैल्यूएशन करते हैं वो प्राइस टू बुक वैल्यू पे करते हैं कि कितना उसका बुक वैल्यू है और कितना प्राइस चल रहा है। तो उसके हिसाब से अभी की जो इसकी प्राइस टू बुक वैल्यू आ रही है वो आ रही वन पॉइंट फोर एट। और इंडस्ट्री के हिसाब से देखें तो ये फेयरली वैल्यूड है। इस इंडिकेटर की हम बात करें तो दूसरे बैंकों से कंपेयर करें तो किसी का थ्री है, किसी का फोर भी आ रहा है, लेकिन इस बैंक का जो प्राइस टू बुक वैल्यू वो वन पॉइंट फोर एट है और उस हिसाब से देखें तो एक फेयरली वैल्यूड बैंक है। यानी कि अगर हम इसमें पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो बैंक जितना पैसा कमाता है उसी हिसाब से आज के में इसका प्राइस है। तो अब हम बात करते हैं अपने Investment डिसीजन की। तो अगर आपने ऑलरेडी इस बैंक में इन्वेस्ट किया है तो आप देख ही रहे हो अच्छे रिजल्ट्स आ रहे हैं, बैंक अच्छा परफॉर्म कर रहा है, तो बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है, अपना पैसा हम उसमें इन्वेस्टेड ही रखेंगे। और अगर हम नया पैसा भी इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है क्योंकि फेयरली वैल्यूड है। और अगर हम थोड़ा वेट करते हैं और कम प्राइस होने का तो वो भी हम कर सकते हैं। और बाकी सिर्फ वैल्यूएशन की बात नहीं है, हमें और भी सारी चीज़ें बैंक की, किसी भी कंपनी की या बैंक को अगर हम इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं तो बहुत सारी चीज़ें हमें और भी चीज़ें चेक करनी होती हैं और उसको चेक करके हम बिल्कुल इस बैंक को कंसीडर कर सकते हैं अपने Investment के लिए भी। और कुल मिला के जब हमने बात की थी रिजल्ट बेसिस पे तो ये दोनों चीज़ें हैं। अगर पैसा आपका इन्वेस्टेड है तो बिल्कुल उसको इन्वेस्ट रखिए, बैंक अच्छे से परफॉर्म कर ही रहा है। और अगर नया पैसा भी इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं तो उसके लिए भी हम इसको देख सकते हैं, लेकिन उसके लिए हम सारे पैरामीटर चेक करेंगे। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you so much.